हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो भी आपको बहुत पसंद आने वाली है। मैं यूज़ करने वाली हूँ इस तरीके से जो वेस्ट हमारे पास प्लास्टिक वाला आटा बैग होता है उसका मैं यूज़ करने वाली हूँ। और मैं यूज़ करने वाली हूँ एक पुराना कुर्ता। कोई ज़िपर यूज़ नहीं करने वाली हूँ, कुछ नहीं यूज़ करने वाली हूँ, सिर्फ एक आटा बैग और एक कुर्ता। और बहुत ही सुंदर हम ऑर्गेनाइज़र बनाने वाले हैं। ये वाली डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि इसमें ज़िप लगाने का झंझट नहीं है, बहुत इजी तरीके से बनाया है। इसकी जो स्टिफनेस है वो बहुत अच्छी बनती है। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए मैं यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से कोई भी पुराना कुर्ता हो, पुराना सूट हो आपके पास, उसे मैंने पूरा अच्छे से साइडों से खोल के प्रेस करके इस तरीके से उधेड़ दिया है। अब हमें क्या करना है, ये जो पीछे वाला इसका पल्ला है यहाँ से मैं निकालूंगी, कट करूँगी दो रेक्टेंगल पीसेस। तो यहाँ से हमें कट करने हैं टू पीसेस और एक पीस हमें फ्लैप के लिए चाहिए होगा, वो पीस मैं यहाँ फ्रंट में से कट कर लूँगी और स्ट्रैप के लिए भी मैं यहीं फ्रंट में से कट कर लूँगी और अंदर के लिए हमें एक पॉकेट बनानी है, वो भी हमारा इसमें से कट हो जाएगा। तो देखिए मैंने पीसेस कट कर लिए हैं। तो ये टू पीसेस लिए हैं मैंने twenty two inch into fourteen inch के, ये दो पीसेस मैंने कट किए हैं कुर्ते में से ही। और एक पीस मैंने फ्लैप के लिए कट किया है, ये मैंने कट किया है twelve inch into thirteen inch का। तो तीन पीसेस ही चाहिए बस हमें इस ऑर्गेनाइज़र को बनाने के लिए। और सबसे नीचे इसमें बीच में मैं यूज़ कर रही हूँ आटा बैग और कोई लाइनिंग मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ। नीचे आपको आटा बैग रखना है इस तरीके से और इसे हम पहले पिनअप कर लेंगे और फिर हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो सिंपल सिलाई मशीन का यूज़ कर रही हूँ मैं, सोलह नंबर की नॉर्मल नीडल यूज़ कर रही हूँ मैं इसमें। और आपको इसमें चारों तरफ सिलाई लगानी है। तो जब भी सिलाई लगाएं तो पिनअप ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि पिनअप करने से सिलाई लगाने में बहुत इजी रहता है। अब हम इसके बीच में भी सिलाई लगा के इसे पूरा क्विल्ट कर लेंगे अच्छे से, ताकि ये दोनों पीसेस हमारे अच्छे से अटैच हो जाएं। देखिए मैंने पूरा सिलाई लगा के अच्छे से आटा बैग को अटैच कर लिया है। जैसे इस पे अटैच किया है वैसे ही दो पीसेस पे हम इस पे भी अटैच कर लेंगे आटा बैग दोनों के साथ। तो देखिए इन दोनों पीसेस के साथ भी मैंने आटा बैग को सिलाई लगा के अटैच कर लिया है। वैसे ही पिनअप करके आपको अटैच करना है। तो तीनों पीसेस हमारे देखिए इस तरीके से रेडी हो गए। अब हमें क्या करना है, इसे फोल्ड करना है देखिए इस तरीके से, और आपको फोल्ड करते हुए इसके चारों तरफ सिलाई लगानी है। तो मैं आपको करके दिखाती हूँ। देखिए सिलाई मशीन पे जस्ट सिंपल हम फोल्ड करते रहेंगे, कोई पाइपिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, कोई लाइनिंग की ज़रूरत नहीं है। तो हमें इसे इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करते रहना है और हम इसको चारों तरफ इस पर सिलाई लगा लेंगे।
तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली। जैसे सिलाई हमने इस पे लगाई है चारों तरफ, सेम ऐसे ही ये सिलाई आपको बाकी के दो पीसेस पे भी लगानी है। आपको इस तरीके से इसे फोल्ड करना है और चारों तरफ दोनों पे सिलाई लगानी है, सेम ऐसे। तो देखिए मैंने इन पे भी सिलाई लगा ली है। तो दोनों पीसेस हमारे ये रेडी हो गए और फ्लैप वाला भी रेडी हो गया। अब हमें क्या करना है, ये वाला पीस लेना है लंबे वाला और हमें इसका लेना है सेंटर पॉइंट। ये देखिए मैंने सेंटर पॉइंट पे निशान लगा लिया। ये जो फ्लैप वाला पीस है ये लेना है, इसका भी सेंटर पॉइंट लेना है यहाँ पे। और ये जो 12 इंच वाली साइड है उसे रखना है सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से। इस तरीके से रखते हुए यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली इस तरीके से, ये हमारा बन गया। अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर रखना है ये दूसरे वाला पीस। तो तीन पीसीज ही हमने कट किए थे, देखिए रख लिए इस तरीके से। अब यहाँ से लेके इस पर सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली इस पर पूरे पे, यहाँ ऊपर की तरफ से ओपन है। अब हमें क्या करना है, हम नीचे की तरफ से बेस बनाएंगे। तो फोर बाय फोर इंच का हमें इसमें कट लगाना है। तो फोर बाय फोर इंच का मैं इसमें से स्क्वायर पीसेस बेस के लिए कट कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से स्क्वायर बनाना है फोर बाय फोर इंच का। सेम ऐसे ही आपको दूसरी तरफ भी बनाना है। इस तरफ भी हम बना लेंगे फोर बाय फोर इंच का। फिर हम इसको कट करके अलग कर लेंगे, इससे हमारा बेस बन जाएगा। अब हम इसे कट कर लेते हैं। दोनों तरफ से मैंने कट कर लिया। अब आपको इसे यहाँ से पकड़ना है, देखिए इस तरीके से पकड़ते हुए पिनअप कर लेती हूँ मैं इसे। ये देखिए इस तरीके से ये पिनअप कर लिया। इस पर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से इसे दूसरे वाले पीस को भी पकड़ना है, इसे भी मैंने पिनअप कर लिया और यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ सिलाई लगा ली। अब दोनों तरफ को सिंपल पाइपिंग से पट्टी से हम फिनिश कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए इस तरीके से मैं दोनों तरफ से इसे फिनिश कर लूँगी। तो देखिए मैंने फिनिश कर लिया, दोनों तरफ से हमारा फिनिश हो गया। अब हम इसे सीधा कर लेंगे और हम इसके ऊपर हैंडल्स लगाएंगे। तो मैं सीधा करके दिखाती हूँ आपको, देखिए अच्छे से कॉर्नर्स निकालते हुए सीधा कर लीजिए। देखिए मैंने इसे सीधा कर लिया। अब हम इसके साइड में दोनों तरफ हैंडल लगाएंगे। तो हैंडल के लिए देखिए इस तरीके से कपड़ा लिया है 15 इंच और ऐसे मैंने लिया है 3 इंच। जैसे सिंपल हम स्ट्रैप बनाते हैं, फोल्ड करके इसे इस तरीके से सिलाई लगा लीजिए दोनों पे, दोनों तरफ। तो देखिए दोनों हैंडल हमारे बिल्कुल रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें अटैच कर लेते हैं साइड में। तो यहाँ साइड में हमें अटैच करना है इस तरीके से, दोनों तरफ से 1.5 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए आपको इस तरीके से हैंडल को रखना है और अंदर की तरफ को फोल्ड करते हुए देखिए इस तरीके से। मैं पिनअप कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कैसे करना है।
ये देखिए इस तरीके से। बस जैसे अटैच किया ऐसे ही इस पर चारों तरफ़ सिलाई लगा लीजिए। इस तरफ़ पे और इस तरफ़ भी। तो देखिए मैंने हैंडल अटैच कर लिया, एक तरफ़ हमारा अटैच हो गया, सेम ऐसे ही दूसरी तरफ़ भी कर लिया। तो देखिए दोनों तरफ़ हमारे हैंडल अटैच हो गए। तो ये हमारा बैग देखिए बिल्कुल रेडी हो गया। अब हमें बेस के लिए इसके कार्डबोर्ड कट किया है मैंने, सेम इसके साइज़ का। और कार्डबोर्ड के लिए मैंने पॉकेट बनाई है, जस्ट सिंपल एक थैला सा बना के उसके अंदर मैंने कार्डबोर्ड को डाल दिया है। तो आप चाहें तो बना सकते हैं, क्योंकि कपड़ा बचा हुआ था कुर्ते में से तो मैंने बना लिया है। इसे हम रखेंगे बेस पे नीचे की तरफ। कार्डबोर्ड को बेस के साइज़ का ही मैंने ये कट किया है। मैं आपको इसमें कपड़े डाल के दिखाती हूँ कि इसका फाइनल लुक कैसे आया। ये देखिए, तो कुछ भी इस तरीके से आप इसमें कपड़े स्टोर करके रख सकते हैं, ब्लैंकेट स्टोर करके रख सकते हैं। तो storage bag आप इसे एज अ यूज़ कर सकते हैं। सर्दियों के स्वेटर वगैरह होते हैं वो भी आप इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे साइज़ का बनता है और सबसे बड़ी बात है बनाना बहुत आसान है। सिर्फ कपड़े के थ्री पीसेस को यूज़ करके मैंने इसे बनाया है। देखिए इस तरीके से सारे कितने सारे कपड़े देखिए इसमें स्टोर हो गए। Zip लगाने का भी कोई झंझट नहीं है। देखिए इस तरीके से बन गया और ये हमारा ऊपर की तरफ फ्लैप आ गया और साइड से हमारे देखिए इस तरीके से हैंडल्स आ गए। तो देखिए इस तरीके से देखने में छोटा लग रहा है, लेकिन अभी आपके सामने मैंने कपड़े रख के दिखाए कि इसमें कितने सारे कपड़े हमारे स्टोर हो गए हैं। देखिए बेस बिल्कुल स्टिफ रहता है क्योंकि बेस पे हमने इसके कार्डबोर्ड लगाया है, तो इसकी शेप देखिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती।
पास में से दिखाती हूँ मैं आपको इसको, ये देखिए इस तरीके से। तो कितना प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र हमारा रेडी हो गया है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ऑर्गेनाइज़र कैसा लगा। ये देखिए अब ये हमारा इस तरीके से फ्लैप खुलने वाला है और देखिए कितने सारे कपड़े हमारे इसमें स्टोर हो गए हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से। आ, अब इसमें आप एक और चीज़ कर सकते हैं, जैसे हमारा यहाँ पे फ्लैप है, अगर आप चाहें यहाँ पे वेलक्रो लगाना चाहें तो वेलक्रो इनक्लोजर लगा सकते हैं या बटन भी लगा सकते हैं। तो देखिए हमारा रेडी हो गया है। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.